Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी को ये बहुत ही खूबसूरत से बॉर्डर डिजाइन बताने वाली हूँ। जैसा कि आप देख पा रही हैं, मैंने यहाँ पे सैंपल के लिए थोड़े से बना करके रख लिए हैं। आप इस बॉर्डर को जो है आप कार्डिगन बना रही हैं, उसमें आप फुल बाजू जो बनाती हैं उसमें साइड में बना सकती हैं या फिर कॉलर भी बना सकती हैं। इस डिज़ाइन के बहुत ही खूबसूरत नज़र आने वाले हैं। बेबीज़ के जो टोपी वगैरह होता है उसके आप साइड में इस तरीके से बना सकती हैं, वो भी बहुत प्यारा लगेगा। और मोजे वगैरह जो सॉक्स बनाती हैं उसमें भी ये पैटर्न को अप्लाई कर सकती हैं आप, बहुत ही खूबसूरत लगेंगे। तो इस तरीके से सामने से नज़र आने वाला है और बैक साइड से भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। आप चाहे तो पीछे से भी आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकती हैं, बना सकती हैं। जैसा कि आप देख पा रही हैं, यहाँ पे मैंने सैंपल के तौर पे थोड़े से बना करके दिखाए हैं। तो ये मैं आपको स्टार्टिंग से बना करके बताऊंगी कि कैसे बनेगा और ये बहुत ही आसान है बनाना, जैसा कि मैंने आपको बताया है। तो फिर चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि मैं इसी तरीके के खूबसूरत से वीडियोस लेके आऊँ तो उसके नोटिफिकेशन जो है आप तक आ जाएंगे और आप उस वीडियो का देख करके इस्तेमाल कर सकती हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। स्टार्टिंग से क्या करना है, सभी फंदे जो है इस तरीके से उल्टे बीन लेने हैं। बहुत ही आसान है, आप सिर्फ उल्टा फंदा ही बीनते जाएंगे तो आपका ये पैटर्न जो है बन करके तैयार हो जाएगा। दिखने में थोड़ा मुश्किल है मगर बनाना बहुत ही आसान है, बिलीव करिए। तो इस तरीके से देखिए आपको पूरे फंदे जो हैं उल्टे उल्टे बीन करके कंप्लीट कर लेने हैं राइट साइड से फर्स्ट रो। देखिए फ्रेंड्स, अठारह फंदों में दो पैटर्न आपका बनेगा, तो उसी के हिसाब से आपको जितने भी बनाने हैं, जहाँ पे भी बनाने हैं उसके पास में आप बना सकती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको उल्टे उल्टे फंदे बीन लेने हैं। फर्स्ट साइड में कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। अब बैक साइड में हमें अगेन हमें यहाँ पे उल्टे फंदे ही बीनने हैं, हमें सीधे नहीं बीनने हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि सिर्फ उल्टे फंदे बीन करके ही आप इस डिजाइन को पूरा कर सकती हैं। तो देखिए इस तरीके से आपको उल्टे फंदे बीन लेने हैं। तो ये पूरी रो जो है बैक साइड से सेकंड सिलाई भी हमने उल्टे उल्टे बीन करके कंप्लीट कर लिया है। अब आ जाएंगे हम थर्ड रो। तो देखिए ये थर्ड रो में भी हमें उल्टे ही बीनना है और पूरी सिलाई कंप्लीट करनी है। इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे इसे।
अब देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको पूरी जो है उल्टे उल्टे बिन लेने हैं और ये काउंट कर लेना है one two three four and five. Five row जो ये बन जाएगा उसके बाद ही आप इसमें पैटर्न बनाएंगी। तो सामने से कुछ इस तरीके से और पीछे से कुछ इस तरीके से नजर आएगा। One two three four five, दोनों साइड से पांच पांच लाइन जो है ये उल्टा और उल्टा ही बिनना है। इधर से भी उल्टा बिनना है, इधर से भी उल्टा बिनना है, दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बिन करके आपको यहाँ तक पहुँच जाना है। उसके बाद हमें क्या करना है, अब इसमें मैं अलग कलर का ऊन ऐड कर रही हूँ, तो आप इस चीज़ को ध्यान से देखिए कि कैसे ये पैटर्न बनेगा। तो देखिए इस तरीके से आपको पहले फंदे निकाल लेने हैं, सीधे बिनने हैं। उसके बाद फिर से हमें ये दो फंदे सीधे बिन लेने हैं। फिर तीसरे वाले फंदे जो है इस तरीके से सीधे बिनेंगे और फिर ये सिलाई को नीचे लेकर के जाएंगे। चौथे फंदे, सॉरी, चौथे फंदे के इस तरीके से एक जो रॉ है उसे नीचे लेके जाना है इस तरीके से। फिर फंदे निकाल लेंगे और फिर एक फंदे यहाँ पे सीधे बिनेंगे। देखिए इस तरीके से हो गया। अब ये जो रॉ है इसके सेकंड वाले रॉ के पास में लेकर के जाएंगे, इस तरीके से नीचे लेकर के जाएंगे। देखिए और सेकंड रॉ के नीचे इसे फंदे निकालेंगे, निकाल लिए। अब इस वाले फंदे को सीधा बीन लेंगे। ये जो फंदे एक्स्ट्रा निकाल रहे हैं इसे थोड़ा खींच के लंबा कर लेंगे और उसे टाइट ही, लूज ही रखेंगे, टाइट नहीं करेंगे। अब देखिए ये फर्स्ट सेकंड रो हो गया कंप्लीट। अब बचा थर्ड रो। थर्ड रो में सिलाई को ऐसे इन करेंगे और ये थर्ड रो में हम सिलाई को इन करके और ऐसे फंदे निकाल लेने। देखिए खींच के थोड़ा लंबा कर लेंगे। तो जो ये एक रो नीचे कर रहे हैं तो ये साइड से भी हमें हटाते जा रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रही हैं। उसके बाद फिर से हमें यहाँ पे एक फंदा बीनना है। फिर से इसी रो को इस तरीके से देखिए ये वाला फंदा यहाँ है तो इस वाले फंदे में हमें नीचे लेकर के जाना है सिलाई को इस तरीके से देखिए, और फिर फंदे निकाल लेने हैं। और फिर से हमें क्या करना है, इस वाले फंदे को बीन लेना है। तो फाइव हमें जो फाइव रो हमने बनाए थे तो फाइव तक हमें लेके जाना है। तो देखिए वन टू थ्री फोर हुआ। अब ये फाइव वाले फंदे में हम इस तरीके से रो को लेकर के जाएंगे और यहाँ पे इन करेंगे और फंदे निकाल लेंगे इस तरीके से। देखिए अब जो है यहाँ पे हमने थ्री फंदे जो बोले थे गैप देने के लिए, वो हमें गैप देना है। देखिए one two and three, three फंदे गैप देने के बाद यहाँ पे बीच में फोर फंदे हो जाते हैं। तो फोर फंदे हैं अभी, बट यहाँ पे बाद में मैं आपको बताऊंगी कि थ्री फंदे कैसे बचे। देखिए तो इसमें हमें वापस से जो ये वाला रिपीट किए थे उसे हमें रिपीट करना है। जैसे एक फंदा है तो उसमें से हमें पहले ही एक्स्ट्रा फंदे निकाल लेने हैं। देखिए यहाँ नीचे से लेंगे, एक्स्ट्रा फंदे निकालेंगे और फिर एक फंदा बीनेंगे। फिर से हमें यहाँ पे दूसरी वाले में दो सेकंड रो में इस तरीके से नीचे लेकर के जाएंगे और फंदे निकालेंगे। देखिए खींच के इसे थोड़ा सा बराबर कर लेंगे, सिलाई तक लेकर के आएंगे और उसके बाद फिर हमें एक फंदा इसे बीन लेना है। फिर से हमें इसके रॉ को नीचे लेकर के जाना है और यहाँ से फंदे निकाल लेने हैं। देखिए और फिर एक सिलाई यहाँ पे बीनना है। इस वाले फंदे को थोड़ा लूज ही रखेंगे। फिर से हमें इसके नीचे लेकर के जाना है इस तरीके से और फंदे निकाल लेने हैं। देखिए फ्रेंड्स बहुत ही आसान है इस डिजाइन को बनाना। देखिए इस तरीके से हो गया। अब अगेन हमें यहाँ पे पांचवा वाला फंदा है तो इसे भी हमें इस तरीके से निकाल लेना है कुछ इस तरीके से, और पांचवा फंदा बीन लेना है। ये हो गया। अब इधर भी तीन फंदे एक्स्ट्रा के बचे हुए हैं, देखिए इस तरीके से ये हो गया। तो इस, इसी तरीके से आपको पूरी रो जो है बीन करके कंप्लीट कर लेना है, बनाते जाना है एक्स्ट्रा फंदे। अब जो है एक्स्ट्रा फंदे हैं इसे हमें कैसे घटाना है, तो देखिए इस तरीके से उनको पीछे लाएंगे और अब हमें इसमें उल्टा बीनना है। देखिए इस तरीके से सिलाई को लेंगे और एक हो गया, दो, तीन और ये चार, चार फंदे हमें जो है पहले बीन लेने हैं। उसके बाद फिर क्या करना है, ये देखिए दो फंदे जो यहाँ पे एक्स्ट्रा फंदे निकाले हैं वो, और एक फंदा जो हमने सीधा बीना था उससे, दोनों को हमें इस तरीके से लेके उल्टा बीन लेना है। बहुत ही आसान है। देखिए दो दो फंदे, एक एक्स्ट्रा वाले हैं जो अलग से निकाले थे और एक यहाँ पे जो बीने थे सीधा फंदा, उस दोनों फंदे को लेकर के हमें उल्टा बीन लेना है। देखिए पीछे से कुछ इस तरीके से नजर आएगा, सामने से कुछ इस तरीके से नजर आएगा। फिर ये बीच के जो फंदे थे, तीन फंदे बचे हैं। देखिए एक हो गया, दो हो गया और तीन, तीन फंदे हो गए। अब इसमें वापस से डबल वाले फंदे आ गए हैं, तो इस वजह से मैं आपको बता रही थी कि बीच में तीन फंदे का गैप लेना है। तो यहाँ पे फोर फंदे पहले बनेंगे, फिर थ्री फंदे गैप बचेगा। देखिए इस तरीके से हो गया। अब यहाँ पे टू टू फंदे हमें घटा देने हैं, जो एक्स्ट्रा फंदे निकाले थे उससे और एक जो बीने हुए थे उससे, और फिर ये लास्ट के दो फंदे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये डिजाइन बन गया है।